नमस्कार दोस्तों, वैष्णवी ऑर्गेनिक डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मिलावटी दूध को कैसे पहचानें। तो फुल मिल्क क्रीम क्या होता है? फैट छः परसेंट होता है, S N F nine point five या नाइन ज़ीरो होता है। solid nod फैट के अलावा जो हमें प्रोटीन, मिनरल, carbohydrate उसे मिलता है, उसे हम SNF कहते हैं। यह दूध जो नौजवान है, प्लेयर है, जो श्रम श्रमशील है और जो मेहनत वाले लोग की ज़्यादा उपयोगी होता है। जैसे खीर बनाना है, पनीर बनाना है, तो यह फुल क्रीम मिल्क की आवश्यकता होती है। आमतौर पर दूध में 8.5 85% पानी होता है, 15% ठोस तत्व, मिनरल और प्रोटीन फैट होता है। कई तरह के दूध हम लोग इस्तेमाल करते हैं। गाय का दूध प्रति ग्राम 3.14 मिलीग्राम कोलेस्ट्रॉल होता है। गाय का ताज़ा दूध बेहतर भैंस के दूध में 0.65 मिलीग्राम प्रति ग्राम कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा होता है गाय के दूध से। बानवे फीसदी कैल्शियम, सैंतीस फीसदी आयरन और अठारह फीसदी फास्फोरस ज़्यादा होता है गाय के दूध से भैंस के दूध में। मानकों के अनुसार खुले दूध में SNF 8.5 होता है और फैट तीन परसेंट होता है, जो गाय के दूध में ज़्यादातर मिलता है या नॉर्मल दूध जो मानक मापदंड है यही है। फुल क्रीम दूध में फैट छः जीरो और SNF नौ जीरो या नौ परसेंट होना चाहिए। दूध में आजकल मिलाया क्या क्या जाता है? यूरिया, अमोनिया, नाइट्रेट फर्टिलाइजर, स्टार्च, शुगर, ग्लूकोज, नमक का मिलावट कर दूध का मात्रा बढ़ाई जाती है। SNF और फैट भी बढ़ाई जाती है। न्यूट्रिलाइजर इसलिए मिलाई जाती है कि दूध में खटास न पैदा हो। हाइड्रोजन पारासाइड और फॉर्मलिन।
वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू, धन्यवाद धन्यवाद।
हाइड्रोजन पारासाइट और फॉर्मलिन मिलाते हैं। स्टार्च और आटे की मिलावट से यूरिया और अमोनिया की वजह से जो खटास पैदा होता है, उसके टेस्ट में मिठास पैदा कर देता है। दूध में यूरिया, अमोनिया, स्टार्च, फार्मलिन आदि मिलाने से आंतें, लीवर, किडनी आदि प्रभावित होती है। लंबे समय तक खतरनाक दूध पीने से गंभीर बीमारी हो सकती है। मिलावटी दूध पकड़ने के लिए उपाय है, जवान अगर दूध मिलावटी हो तो उस्तकाई होती है। उतकाई मतलब उल्टी जैसा महसूस होता है पीने के बाद। चाय बनाने पर फटे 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 दिखाई देता है। भैंस के दूध में मक्खन और घी भी नहीं निकलती है। गाय चाय बनाने पर मिलावटी दूध में पपड़ी भी नहीं जमती है। शुद्ध दूध के चाय बनाने पर थोड़ी देर में पपड़ी पड़ जाती है। ये भी एक पहचानने का तरीका है। ऐसे अगर दूध के अंदर यूरिया या जो डिटर्जेंट मिलाया है तो आप सीधे दूध के अंदर हल्दी डालें और उसे घुमाएं तो दूध का कलर अगर लाल हो जाए तो उसमें समझ लें, चाहे तो कोई भी रिएक्शन करने वाला पदार्थ मिलाया गया है, जैसे यूरिया है या खाद है, जो भी प्रकार की होती है, या दूध के अंदर आपको पाउडर, डिटर्जेंट डिटर्जेंट कपड़ा धोने वाला पाउडर भी मिला देते हैं। शुद्ध दूध के चाय बनाने पर थोड़ी देर में उसमें पपड़ी रहती है, ये भी एक पहचान है। यूरिया मिक्स मिल्क को टेस्ट करने का विधि, दो मिली लीटर दूध में दो सौ दो एम एल यूरिया परीक्षण रसायन यानी यूरिया रिजेंट डालें। अगर पीला रंग दिखाई दे तो यूरिया मिलाई गई है। अमोनिया, एक एम एल दूध लें और दो M L ammonia reagent ammonia reagent डालें, अच्छी तरह मिलाएं। अगर दूध रंग का रंग भूरा हो जाए, भूरा, तो अमोनिया मिलाई गई है। नाइट्रेट फर्टिलाइजर्स, इसकी पहचान के लिए एक एम एल दूध लें, एक एम एल जिस दूध को डालकर।
मिलावटी दूध को कैसे पकड़ें या टेस्ट करें, इसके लिए इंफॉर्मेशन दिया है।
डालें।
Thank you.
दूध और नाइट्रेट के मिलने के जगह नीला घेरा बन जाए तो उसमें तालाब का पानी या नाइट्रेट फर्टिलाइजर्स मिलाया गया है। स्टार्च की पहचान के लिए पाँच एम एल मिल्क पाँच एम एल को खूब उबाल लें व ठंडा होने पर उसमें स्टार्च रिजेंट की कुछ बूंदें मिला दें। ठंडा होने पर नीला रंग होने पर समझे कि स्टार्च रिजेंट स्टार्च मिलाया गया है। चीनी, एक एम एल चीनी शुगर रिजेंट मिलाएं। 3.5 या साढ़े तीन मिनट तक उबलते पानी में रखें। लाल रंग होने पर चीनी मिलाई गई है। ग्लूकोज, एक एम एल दूध में एक एम एल ग्लूकोज रिजेंट मिलाएं। तीन मिनट तक गर्म पानी में रखें। ठंडा होने पर ग्लूकोज रिजेंट टू मिलाएं। गहरा नीला रंग होने पर ग्लूकोज मिलाया गया है। नमक, पाँच एम एल साल्ट रिजेंट लें, इसमें साल्ट रिजेंट के दो कुछ बूंद मिला दें। लाल रंग उभर कर आएगा, इसमें एक एम एल दूध से कुछ बूंदें मिला दें। पीला रंग उभर कर आएगा तो नमक मिलाया गया है। नाइट न्यूट्रलाइजर्स, पाँच एम एल दूध लें, उसमें पाँच एम एल न्यूट्रलाइजर्स परीक्षण रसायन, जिसे न्यूट्रलाइजर्स रिजेंट्स कहा जाता है, वन कहा जाता है, और उसमें न्यूट्रलाइजर्स टू मिलाएं, अच्छी तरह घोलें। गुलाबी रंग होने पर उसमें न्यूट्रलाइजर्स मिलाया गया है। हाइड्रोजन पाराऑक्साइड, एक एम एल दूध लें, उसमें हाइड्रोजन पाराऑक्साइड के कुछ बूंद मिलाएं। गुलाबी या लाल रंग होने पर उसमें हाइड्रोजन पाराऑक्साइड मिलाया गया है। फार्मलिन, फार्मलिन के परीक्षण के लिए 10 एम एल दूध लें और ट्यूब के किनारे से छूता हुआ पाँच एम एल फॉर्मलिन रिजेंट डालें। अगर बीच में गहरे जामुनी रंग का घेरा बनता है तो फॉर्मलिन मिलाया गया है। सिंथेटिक दूध को सूंघने से साबुन जैसा स्माइल या सुगंध आता है। असली दूध का स्वाद हल्का मीठा होता है। नकली दूध का स्वाद रिजेंट मिला होने से कड़वा होता है। नकली दूध कुछ देर रखने पर पीला पड़ जाता है।
वनस्पति की मिलावट को पकड़ने के लिए तीन एम एल दूध में हाइड्रोक्लोरिक एसिड की दस बूंद मिलाएं। एक चम्मच चीनी मिलाने के
सारे फार्मूला से आप घर पे मिल्क को टेस्ट कर सकते हैं और पहचान सकते हैं डुप्लीकेट है या असली।
उसके बाद है सिंथेटिक दूध जो है, पानी की मिलावट भी होती है दूधों में, तो पानी की मिलावट को कैसे पहचानें? दूध की बूंद को चिकनी सतह पर गिराएं। अगर बूंद धीरे धीरे बहे और सफ़ेद निशान छोड़ दे तो दूध शुद्ध है। मिलावटी दूध की बूंद बिना निशान छोड़े तेज़ी से बह जाता है, तो दूध में पानी मिलाया गया है, आप ऐसे जो है पहचान कर सकते हैं। स्टार्च की पड़ताल कैसे करें? आयोडीन के कुछ बूंदे दूध में मिलाएं, मिलाने पर मिश्रण का रंग नीला हो जाएगा, इसका मतलब स्टार्च मिलाया गया है। यूरिया टेस्ट का एक और तरीका है, ट्यूब में थोड़ा सा दूध और सोयाबीन या अरहर पाउडर मिलाएं। पाँच मिनट बाद लाल लिटमस पेपर इसमें डुबोएं। अगर पेपर का रंग नीला हो जाए तो यूरिया मिलाया हुआ है। दोस्तों, ये था आज जो है दूध में मिलावटी दूध को कैसे पहचाने। जो हर घर में सुबह से शाम तक हम लोग दूध पीते हैं, उस दूध में मिलावटी दूधों का जो डर है उसको कैसे हम पहचाने या जान करके ख़त्म करें कि हम सुरक्षित दूध पिए और स्वस्थ रहें। जय हिंद।
ये जानकारी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.